जय कर्नाटक जानापारा वैदिक के अध्यक्ष बी गुणरंजन ने कन्नड़ झंडा जलाने और शहीदों की प्रतिमा तोड़े जाने पर धरना प्रदर्शन किया। प्रधानमंत्री मोदी के नाम जंतर मंतर पर ज्ञापन दिया और साथ ही दिल्ली चलो के आह्वान पर प्रदेश अध्यक्ष और चंद्रप्पा के नेतृत्व में और जिला अध्यक्ष जे श्रीनिवास के नेतृत्व में राज्य के साथ साथ बेंगलुरु जिले के पदाधिकारी और अन्य इकाइयों और जय कर्नाटक जनपद के संविधान सभा अध्यक्ष और पदाधिकारी कर्नाटक के लोगों की ओर से केंद्र सरकार और गृह मंत्री अमित शाह से अपील की गई। कन्नड़ झंडा जलाने की घटना में शामिल बदमाशों के संबंध में और शहीदों की प्रतिमाओं को तोड़ने का काम कोल्हापुर महाराष्ट्र संघ में हुआ, जिसको लेकर सरकार को तुरंत हस्तक्षेप करना चाहिए और उन लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करनी चाहिए जो वाद विवाद करके दो राज्यों के लोगों के बीच अशांति फैलाने का प्रयास कर रहे हैं। कर्नाटक और महाराष्ट्र दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों और सभी पार्टी के नेताओं की बैठक पर सरकार को प्रतिबंध लगाकर अनुकरणीय सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। ये संगठन जो जहर देने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे संविधान की आत्मा को उनकी कुशल जांचकर्ताओं की एक विशेष टीम के द्वारा जांच होनी चाहिए। ऐसे मामलों को हल करने के लिए टीम गठित किया जाना चाहिए और इसे फास्ट ट्रैक कोर्ट में निपटाया जाना चाहिए और मूर्तियों के पास सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएं। देश भर में रहने वाले कन्नड़ लोगों को पर्याप्त सुरक्षा मिलनी चाहिए।
कुछ दिन पहले कर्नाटका के बेलगावी में, जो कर्नाटका और महाराष्ट्र के बॉर्डर में है, वहाँ कुछ एमईएस और शिवसेना लोग संगठन के कुछ लोग कर्नाटक का फ्लैग, झंडे बोलते हैं हम, कर्नाटका स्टेट का फ्लैग जला के उसको डिसरिस्पेक्ट का शो, शो किया है। और उसके बाद में जो फ्रीडम फाइटर है संगोली रायन्ना, उसका जो स्टैचू है उसको भी तोड़-फोड़ किया है। हम कर्नाटका, कर्नाटका में सख्त उसका अपोज करते हैं और इस विचार में अभी दिसंबर थर्टी फर्स्ट को कुछ संगठन लोग कर्नाटक में बंद घोषित किया है, लेकिन बंद करने से सामान्य लोग जो है उनका बिजनेस या कुछ भी प्रॉब्लम है होता है, इसलिए हम वो बंद हम सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा हम क्या किया है, दिल्ली चलो करके एक आंदोलन करके हम सौ लोग, कुछ सौ लोग बेंगलोर से दिल्ली तक इधर आया है, आज प्रतिभटन किया है और जो हमारा विज्ञापन है वो श्री अमित शाह जी को दिया है। हमारा विज्ञापन ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कर्नाटका और महाराष्ट्र दोनों सरकार को मीटिंग बुला के उन लोगों से बात करके, क्योंकि ये बॉर्डर का इशू है, वो दोनों लोग बैठ बैठा के उसको सॉल्व करना है, क्योंकि ये हर साल एक ना एक प्रॉब्लम हो रही हो ही चल रहा है।
पहला है किसी का स्टेट फ्लैग को डिसरिस्पेक्ट नहीं करना है, और हमको शिवाजी भी एक है, हमको संगोली रायण्णा भी एक है, दोनों लोग भी फ्रीडम फ्रीडम के लिए फाइट किया है। हम सभी उन महान लोगों को रिस्पेक्ट देना चाहिए।
अगर आपकी मांग पूरी नहीं होती तो आगे क्या करेंगे आप लोग?
अभी तक हम बहुत सारा प्रोटेस्ट करके आया है। अगर हमारी मांग यहाँ नहीं पूरा होता है तो और भी उग्र होराटा हम प्रोटेस्ट करते हैं और और लोग हम दिल्ली में आके भी प्रोटेस्ट करते हैं।
दिल्ली से INBCN NEWS के लिए संवाददाता ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।